कर्मा धर्मा व्रत कथा कुवारी यूबती एवं विवाहित महिलाएं बेसमरी से क्यों करती है कर्मा का इंतिजार कर्मा धर्मा कवैं 2024 में 14 सितंबर दिन सनी वार को कर्मा पूजा मनाया जाएगा आईए सुनते हैं कर्मा पूजा की कथा पूजा समापती के बाद कर्मा कथा कही जाती है कहानी में कर्मा और धर्मा की कथा सुनाई जाती है कथा का मुखे उदेश से ये रहता है कि अच्छे कर्म करना कर्मा धर्मा की कई कहानिया भी है प्रिचलित कहीं कहीं पौरानी कथा इस तरह है कि कर्मा जब भगवान कर्म की पूजा करता है तो उसकी पत्नी गरम दूद से कर्मा के पौधे को स्नान कराती है जिससे उसका कर्म जल जाता है वे गरीब हो जाता है वहीं उसका भाई धर्मा अमीर हो जाता है क्योंकि वे तरीके से पूजा पाठ करता है तब वहाँ जाकर करम के डाल की पुना पूजा अर्चना करते हैं तब उनका करम जाग जाता है रास्ते में कई स्थानों में कर्मा को सोना चांदी वो पैसे मिल जाते हैं जिससे वे अमीर हो जाता है इस अंदर्व में डॉक्टर गिर्धारी राम गोंजु कहते हैं कि को खो गो गो डो तब रहेगा चंगा अर्थात को से कर्म करो, खो से खाओ, गो से गाओ, फिर घूमो तब तुम चंगा रहोगे काम कर अंग लगाया, कन और डहर चले संग लगाया कन कहने का तात्य पर है कि को भी काम करो तो पूरे मन से करो और रास्ता चलो तो मित्र के साथ चलो कथा समाप्त होने के बाद सभी यूवतियां करमडाली को गले लगाती हैं उसके बाद रात भर निर्थ गीत चलता है कर्मा पूजा का कुवारी यूवति एवं विवाहित महिलाएं विसबरी से करती हैं इंतिजा कर्मा पर्व भाई बहन के आपसी सद्भाव, सने और प्रेम का प्रतीक है ये पर्व भादर पद सुक्ल पक्ष एकादसी तिथी को मनाया जाता है इस पर्व का इंतिजार खुवारी यूवतियां एवं विवाहित महिलाएं बेसबरी से करती है दूसरे दिन निर्जला पुवास किया जाता है इसी दिन मुख्य पूजा आयोजित होती है शाम को आंगन में करम पौधे की डाली लगाकर फल फूल आदे से पूजा की जाती है इस दोरान महिलाएं करम डाली के चारो और घुम घुम कर गीत गाती है शादी सुदा महिलाएं अपने माईके में मनाती है पर्व भाई खीर लेकर बहनों से सवाल करते हैं की करमा पर्व किसके लिए करती हो तो बहने जवाब देती है भाईयों के मंगल खामना के लिए बाद में भाई खीर से मारता है जिसके बाद महिलाएं एवं यूबतियां फलहार करती है अगले दिन सुबह में करम की डाली को पोखर में विसरजित किया जाता है इस पर्व की सबसे बड़ी खास्यत ये है कि साधी सुदा महिलाएं अपने माईके में पर्व मनाती है झाले रुदा महिलाएं ये है